Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, समर सीजन के दौरान हमें एक कॉमन एक डाइट का ज़रूर पता होना चाहिए कि एक कॉमन एक डाइट क्या रहेगी। अगर आपके घर में किसी भी तरह का कोई भी ब्रीड की डॉग हो, कोई भी एक ऐसी ब्रीड हो जो बहुत ज़्यादा महंगी ही क्यों ना हो, या ऐसी जो ब्रीड बहुत ज़्यादा सस्ती ही क्यों ना हो, या मान लो एक हैवी ब्रीड क्यों ना हो, या एक लोअर ब्रीड क्यों ना हो, उनके लिए आज मैं आपके सामने एक कॉमन एक डाइट प्लान लेके आया हूं। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे अपने डॉग को क्या-क्या देना है। अगर आप एक प्रॉपर डाइट प्लान फॉलो नहीं करते हो, लेकिन आप इन चीज़ों को अगर अपने डॉग को दोगे तो आपका जो डॉग है हेल्दी रहेगा। तो गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम, आपको अपने डॉग को मल्टीग्रेन चपाती देनी है। मल्टीग्रेन चपाती इसलिए देनी है बिकॉज इसके अंदर बहुत सारे आटा का एक मिक्सचर होता है। आटा यानी फ्लोर। इसके अंदर आपको ज्वार का आटा देखने को मिलेगा, मक्के का आटा मिलेगा और हमारे वीट का भी आपको देखने को मिलेगा। अब गाइस क्या होता है, हमारे घर में जो बनती है ना वीट से बनी हुई चपातियाँ, वो हमें हमारे डॉग को नहीं देनी चाहिए, बिकॉज वो क्या करती है, आपके डॉग की स्किन के ऊपर रैशेज क्रिएट कर देती है, या जिसे हम एटोपिक डर्मेटाइटिस भी बोल सकते हैं एक सिंपली लैंग्वेज के अंदर, यानी स्किन से रिलेटेड डिजीज करवा देती है। मल्टीग्रेन चपाती देने का ये एक मेन एक कारण यही है कि आपको अपने डॉग को स्किन इन्फेक्शन से बचाना है, स्किन एलर्जी से बचाना है, और आपको मल्टीग्रेन चपाती इसलिए देनी है जिससे आपके डॉग की बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स की कमी ना हो। तो गाइज मल्टीग्रेन चपाती आपको ज़रूर देनी है अपने डॉग को। सेकंड नंबर पे आता है आपको एक बैलेंस डाइट देनी है। अब इस बैलेंस डाइट के अंदर क्या आते हैं हमारे डॉग फूड। कोई भी एक अच्छी कंपनी का आप एक डॉग फूड परचेज कर लीजिए, उसको आप फॉलो कीजिए, आप अपने डॉग को हेल्दी रख सकते हैं। इसका मतलब क्या है बैलेंस डाइट का, बिकॉज गाइस इसके अंदर वेल अमाउंट में, वेल एक कंटेंट अमाउंट में आपको न्यूट्रिएंट्स देखने को मिलेंगे, मिनरल्स देखने को मिलेंगे, बेसिकली जो मल्टीविटामिन्स का भी वर्क होगा। तो आपके डॉग के लिए डॉग फूड बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। गर्मियों का सीज़न है तो गाइस आप अपने डॉग को कर्ड भी दे सकते हो। कर्ड मतलब दही, या जिसे हम योगर्ट भी बोलते हैं। इसके अंदर एक गुड बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम है लैक्टोबेसिलस। ये जो लैक्टोबेसिलस बैक्टीरिया होता है आपके डॉग की इंटेस्टाइन की मूवमेंट को एक प्रॉपर एक वे में करवाता रहता है, या हम सिंपली लैंग्वेज में बोले कि डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखता है। कई बार क्या होता है कि हमारा जो डॉग है खाना खाने के बाद पुप कर देता है, वो जो पुप होता है उसके अंदर आपको लिक्विड ज़्यादा कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस अगर आप अपने डॉग को कर्ड दोगे, उसकी डाइट के अंदर कर्ड को ऐड करोगे, तो वो आपको लिक्विडिटी सीन नहीं होगी बिल्कुल भी। तो आपको कर्ड देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गर्मियों का सीजन है गाइस, तो गर्मियों के सीजन के अंदर आप अपने डॉग को पनीर भी दे सकते हो। प्रोटीन का एक रिच सोर्स है, आप दे सकते हो। पनीर के साथ साथ आप अपने डॉग को एग दे सकते हो, लेकिन आपको ध्यान देना है कि गर्मियों के अंदर आपको ज़्यादा एग नहीं देने हैं। ऐसा नहीं है कि आप चार पांच एग अपने डॉग को खिला रहे हो, नहीं गाइस, आपको चार पांच एग नहीं खिलाने हैं। आपको एक, सिर्फ एक, अगर हम पर्टिकुलर वन डे की बात करें तो एक दिन में एक ही अंडा आपको देना है अपने डॉग को, बिकॉज उसके अंदर प्रोटीन होता है एल्ब्यूमिन नाम का, जो आपके डॉग की बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा सफल एक प्रूव हुआ है एज ए प्रोटीन एक रिच सोर्स है, ठीक है। तो एग आप दे सकते हो। साथ में गाइस आप अपने डॉग को चिकन भी दे सकते हो। अब गाइस अगर मैं चिकन की बात करता हूँ ना, तो चिकन में दो टाइप के चिकन होते हैं, एक होता है रो चिकन, एक होता है बॉइल्ड। आपको रो बिल्कुल नहीं देना है भाई, प्रॉब्लम हो जाएगी, डाइजेस्टिव सिस्टम में इश्यू आने स्टार्ट हो जाएंगे, लूज मोशन होना स्टार्ट हो जाएगा। कई बार तो डॉग क्या करता है, वोमिट कर देता है, खाया पिया उसको बिल्कुल भी नहीं लगेगा, जो खाएगा वो बाहर निकाल देगा। तो आपको बॉइल्ड देना है, अच्छे से उसको पका के देना है। आगे गाइस जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा, आपको अपने डॉग को पनीर देना है। जैसा मैंने बताया था ना पनीर, तो पनीर तो देना है, उसके साथ में गाइस आपने ये देखा होगा जो दूध जो होता है ना, दूध के ऊपर एक मलाई जम जाती है, तो उस मलाई को आप मल्टीग्रेन चपाती के साथ मिक्स करके अपने डॉग को दे सकते हो। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी प्रूफ हुआ है ये भी। गर्मियों का सीज़न है, छाछ यानी लस्सी इजीली अवेलेबल हो जाती है। अगर नहीं है तो आप किसी शॉप से परचेज कर सकते हो और छाछ और लस्सी आप अपने डॉग को दे सकते हो। आपके डॉग की बॉडी को ठंडा रखेगी छाछ, जो कि बहुत ही एक अच्छा एक प्रूफ हुआ है समर सीजन के दौरान कि इसका एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। एज ए डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर भी इसकी एक बहुत ज़्यादा अहम एक भूमिका रहती है। तो आपको लस्सी अपने डॉग को ज़रूर देनी है। आपको अपने डॉग को सोयाबीन देना है। सोयाबीन बहुत ही एक अच्छा एक प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट नहीं बोल सकते हम उसको, ऐसे बीन्स ही बोल सकते हैं। तो गाइस सोयाबीन क्या करता है, आपके डॉग को एक फैटी कंटेंट देगा, मतलब आपके आपके डॉग को एक बल्कि बनाने में एक सहायक होगा। तो सोयाबीन आप दे सकते हो। सोयाबीन को आप ऐसे ही जैसे कंसनट्रेटेड फॉर्म में दे सकते हो, यानी जो सूखी जो बड़ी जो होती है वो दे सकते हो, या आप उसको भिगो के भी दे सकते हो। और उसको गाइस किस में भिगोना है, आपको पानी में भिगोना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप दूध में भिगो रहे हो, नहीं, दूध में नहीं। आप अपने डॉग को सेरेलेक दे सकते हो, कोई भी ब्रीड हो किसी भी तरह की, उसको सेरेलेक दे सकते हो, उसको लगेगा, खाया पिया भी लगेगा। जो सेरेलेक आप दोगे उसका एक अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। गर्मियों के सीजन के दौरान कुकुम्बर इजीली अवेलेबल हो जाता है, आप कुकुम्बर दे सकते हो, यानी खीरा दे सकते हो, वाटरमेलन दे सकते हो, तरबूज, लेकिन उसका जो बीज है ना वो निकाल लेना, ध्यान रहना ना तो आपको ओनियन अपने डॉग को देना है और ना ही ग्रेप्स अपने डॉग को, ना ही ऑरेंजेस अपने डॉग को, ठीक है। ये तीन चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं देनी, चॉकलेट्स वगैरह नहीं देनी है, शुगर कंटेंट बिल्कुल नहीं देना है। गर्मियों के सीजन के दौरान एक्टोपैरासाइट्स आ जाते हैं, अगर शुगर कंटेंट आप ज़्यादा दोगे तो अगर एक, एक भी एक्टोपैरासाइट आ गया तो वो इंक्रीज होते जाते रहते हैं। साथ में गाइस आप अपने डॉग को कोकोनट वाटर दे सकते हो, बिकॉज उसके अंदर एक इलेक्ट्रोलाइट के कंटेंट बहुत ही ज़्यादा होता है जो आपके डॉग की बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल प्रूफ हुआ है। तो आप कोकोनट वाटर दे सकते हो, भले ही अगर वो पपी ही क्यों ना हो या वो अडल्ट ही क्यों ना हो, दोनों में ही इसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आगे आता है गाइज, आपको गर्मियों के दौरान अपने डॉग को वाटर ज़रूर पिलाना है, यानी लार्ज एक क्वांटिटी में पिलाओ। जितनी बार भी अगर वो यूरिनेशन के लिए जा रहा है उसको जाने दो, लेकिन आपको पानी ज़रूर पिलाते रहना है। साथ में गाइस आपको अपने डॉग की डाइट के अंदर कैल्शियम और मल्टीविटामिन ज़रूर ऐड करने हैं। आप सिरप की फॉर्म में भी दे सकते हो या टैबलेट्स की फॉर्म में भी, दोनों को फॉलो कर सकते हो। आपको गाइस अपने डॉग को बनाना देना है। बनाना गाइस समर सीजन के अंदर भी बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा है बनाना का। बनाना एक आपके डॉग को बल्कि बना देता है, तो आपको बनाना भी देना चाहिए।
आपको अपने डॉग को कैल्शियम की बोन्स देनी चाहिए, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। कुछ मिल्क बोन आती है या कुछ अडल्ट डॉग के लिए भी मिल्क बोन्स अवेलेबल हो जाती है, तो आप वो दे सकते हो यार, वो इजीली अवेलेबल हो जाती है जिसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। हाँ गाइस, आप राइस भी दे सकते हो अपने डॉग को समर सीजन के दौरान, लेकिन क्वांटिटी कम रखना और बॉइल्ड देना, ऐसे नहीं है कि कच्चे राइस ही आप अपने डॉग को दे रहे हो। साथ में गाइस जैसा कि स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, आपको अपने डॉग को पोटैटो देना है। पोटैटो के अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है और कार्बोहाइड्रेट एक रिच सोर्स होता है एनर्जी का। अगर आप चाहते हो कि मेरा जो डॉग है एक्टिव रहे तो गाइस आपको कार्बोहाइड्रेट अपने डॉग की डाइट के अंदर जरूर ऐड करना है। तो गाइस आज मैंने आपको जितने भी जो पॉइंट्स बताए ना मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। आप किसी भी डॉग ब्रीड में भले ही कैसी भी ब्रीड हो उसकी डाइट प्लान के अंदर अगर आप इन भी चीज़ों को दे रहे हो ना तो भी आपका जो डॉग है हेल्दी रहने वाला है। और गाइस ये चीज़ें ईजिली अवेलेबल हो जाएगी, हमें कहीं से लाने की ज़रूरत नहीं है। कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं आपको खरीदने पड़ेंगे, अगर नहीं खरीद पाते तो यार ऑनलाइन परचेज कर लो, ठीक है। तो गाइस आज की वीडियो हम यहीं एंड करते हैं, लंबा नहीं खींचेंगे वीडियो को। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।